गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे Moral Value. ठीक है, open page number 43। Today we are going to learn chapter number 7, Witty Birbal. Write today's date and day. Birbal, Akbar Birbal का नाम सभी ने सुना है, है ना? उन्हीं की एक स्टोरी इस चैप्टर में पढ़ेंगे आज हम। चलिए रीडिंग स्टार्ट करते हैं। Have you heard of a famous duo Akbar and Birbal? आपने uh, एक फेमस जोड़ी अकबर और बीरबल की, उसके बारे में क्या सुना है? Many years ago Emperor Akbar used to rule India. कई सालों पहले सम्राट अकबर भारत में शासन करते थे। He had several wise and talented people in his court. उनके दरबार में कई बुद्धिमान और प्रतिभाशाली लोग थे। Birbal was one of them. उनमें से एक थे Birbal. He was intelligent, witty, honest, brave and sensible. वो जो बीरबल थे बहुत ही बुद्धिमान, हास्यपूर्ण नेचर के और ईमानदार, बहादुर और समझदार थे। With his presence of mind he quickly solved many cases in Akbar court. वो अपने प्रेजेंस ऑफ माइंड के द्वारा अकबर के दरबार में कोई भी प्रॉब्लम आती थी तो उसे बहुत जल्दी से सॉल्व कर देते थे। Akbar loved Birbal's wisdom, resourcefulness and humour. तो जो अकबर थे वो बीरबल की बुद्धिमानी, संसाधन परिपूर्णता और हास्यप्रद जो उनका स्वभाव था, नेचर था, उससे वो उन्हें बहुत पसंद करते थे। Birbal was very smart and Akbar liked him very much for his quick and clever answer to questions. तो बीरबल जो थे बहुत अधिक बुद्धिमान थे, है ना, और वो इस कारण से कोई भी जो उनको प्रश्न उनसे पूछा जाता था तो बहुत ही उसका जल्दी और चतुराई के साथ उसका जवाब देते थे। तो बीरबल के इस नेचर के कारण अकबर उन्हें बहुत पसंद करते थे। One day Akbar drew a line on the ground. Look at his line, Birbal. Akbar said, I challenge you to make this line shorter, but you should not touch the line. तो एक दिन अकबर ने ज़मीन पर एक लाइन ड्रॉ करी और बीरबल को बोले कि बीरबल इस लाइन को देखो। अकबर ने उनको कहा, मैं तुम्हें चुनौती देता हूँ कि तुम्हें इस लाइन को बिना छुए इसे छोटा करना है, ठीक है।
तो एवरीवन वॉज पजल्ड, सभी लोग हैरान रह गए। How could the line be made shorter without erasing a part of it. तो सभी सोचने लगे कि कैसे इस लाइन के एक हिस्से को बिना मिटाए इसे छोटा कैसे किया जा सकता है। However Birbal did not hesitate, परंतु बीरबल ने संकोच नहीं किया। He drew a longer line next to the line that the king had drawn. तो बीरबल ने क्या किया, जो राजा ने लाइन खींची थी उसके आगे उन्होंने एक लंबी लाइन बना दी, है ना। तो he had he have now made your line shorter हजूर, और कहा कि देखिए हजूर, मैंने अपने आपकी जो लाइन है उसे छोटा कर दिया है। Akbar was impressed with his clever answer. वो तो अकबर उसके इस आंसर से बहुत प्रभावित हुए। Birbal was not just witty, he was just and fair towards everyone. तो बीरबल जो थे वो परिहासपूर्ण स्वभाव के ही नहीं थे, बल्कि वो न्यायपूर्ण और निष्पक्ष भी थे सभी लोगों के साथ। He treated everyone equally, वो सभी के साथ एक समान व्यवहार करते थे। One day an old man came to the emperor's court with another man named Hasan. एक दिन राजा के दरबार में एक बूढ़ा व्यक्ति एक अन्य व्यक्ति जिसका नाम हसन था उसके साथ आया। He wanted Hasan to be punished. जो बूढ़ा व्यक्ति था वो हसन को पनिशमेंट, उसको सजा दिलवाना चाहता था। The old man was known to be a dishonest. जो बूढ़ा व्यक्ति था वह ईमानदार नज़र नहीं आ रहा था। He accused Hasan to stealing his necklace. उसने हसन पर नेकलेस चुराने का आरोप लगाया था। But Hasan was known to be an honest man. लेकिन हसन जो है वो एक ईमानदार व्यक्ति के रूप में जाना जाता था। The emperor asked the old man, why did you think the Hasan has stolen your necklace? तो राजा ने बूढ़े व्यक्ति से पूछा कि तुम ऐसा क्यों सोचते हो कि हसन ने तुम्हारा नेकलेस चुराया है? The old man said, your honour, I have seen him stealing the necklace. तो बूढ़ा व्यक्ति बोला कि राजा जी, मैंने इसे नेकलेस चुराते हुए देखा है। Hasan replied, I am innocent, your honour, I do not know anything about his necklace. तो हसन ने उत्तर दिया कि मैं निर्दोष हूँ, मैंने इसका नेकलेस नहीं चुराया है।
The old man told the emperor, if he is innocent, let him prove it. तो बूढ़ा व्यक्ति बोला राजा को कि यदि यह निर्दोष है तो इसे इसको साबित साबित करके बताना होगा। I will bring a red hot iron and if he can hold it with his bare hands then I will agree that he was not stolen my necklace. If he is speaking the truth, it, it will not uh, burn his hands. तो बूढ़ा व्यक्ति कहने लगा कि यदि ये निर्दोष है तो वो एक लाल गर्म लोहे को लाएगा तो उसे इसको अपने हाथों से पकड़ना होगा। यदि ये निर्दोष होगा तो इसके हाथ नहीं जलेंगे। Hasan had no choice but to agree. He agreed to hold the red hot iron, iron in his hands to prove his innocence, but he asked the emperor to give him one more day time to appear in the royal court for his trial. तो जो हसन था उसके पास और कोई चॉइस नहीं थी इसके उस गर्म लाल लो, लोहे को पकड़ने के अलावा उसके पास कोई चॉइस नहीं थी। परंतु उसने कहा कि राजा जी से कि अकबर को बोला कि सम्राट मुझे एक दिन का समय दे दीजिए। तो Hasan then went to Birbal for advice. Birbal thought for a while and whispered to Hasan what he should do next. तो हसन ने हसन तुरंत कहाँ गया? बीरबल के पास सलाह लेने के लिए। तो बीरबल ने थोड़ी देर सोचा और फिर हसन के कान में कुछ धीरे से कहा जो उसे नेक्स्ट डे करना था। Hasan smiled, Hasan मुस्कुराया। He came to the court the next day and said, I am ready to prove that I am telling, I am telling the truth, your honour. तो जो हसन था वो दूसरे दिन दरबार में पहुंचा और बोला कि सम्राट, मैं अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए तैयार हूँ। But the rule should be same for both of us. परंतु जो नियम है वो दोनों के लिए समान होना चाहिए। If that old man is speaking the truth, then the red hot iron will not burn his hands also. यदि बूढ़ा व्यक्ति जो है वो यदि सच कह रहा है तो जो लाल गर्म लोहा है वो उसको पकड़ने से उसके हाथ भी नहीं जलने चाहिए। So let him hold the red hot iron with his hands and bring it to me, then I will do the same and prove my innocence. तो उस बूढ़े व्यक्ति को जो लाल गर्म लोहा है उसे पहले पकड़ कर मुझे अपने हाथ में देना चाहिए, तो मैं फिर अपने आप को निर्दोष साबित कर दूँगा। The old man who had called Hasan to thief did not know what to, uh, what to say. He knew he was outwitted. Uh, he was not willing to touch the red hot iron. He hung his head in shame and walked away from the scene. अब जब बूढ़े व्यक्ति ने, जिसने हसन को चोर कहा था, उसके पास कहने के लिए कुछ भी नहीं बचा था, क्योंकि वो झूठ बोल रहा था, है ना। तो अब वो जो गर्म लाल लोहा था वो उसे भी छूना नहीं चाहता था, है ना। तो अब वो क्या करता, तो उसने अपना अपना सर जो है वो शर्म से नीचे झुकाया और वहाँ उस जगह से वो चुपचाप चला गया। ठीक है, तो ये थी स्टोरी बीरबल की। ठीक है, अच्छी लगी आप सभी को? ओके, चलिए अभी हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। Okay, thank you.